नमस्कार, यदि आपने 12th पास कर लिया है और साथ के साथ आप यदि ग्रेजुएट हो गए हैं और आप एडमिशन लेना चाहते हैं इस वर्ष, तो इन universities में जो कि UGC द्वारा फर्जी घोषित कर दी गई हैं, इनमें भूल कर भी एडमिशन मत लेना, क्योंकि अगर आपने इनमें एडमिशन ले लिया तो समझ जाइए कि आपकी लाइफ ख़राब हो जाएगी। UGC ने डिक्लेयर किया है 24 universities को फर्जी, और अगर इन universities में अगर आपने एडमिशन ले लिया तो समझना कि आपकी लाइफ हो जाएगी यहाँ पर ख़राब। और साथ के साथ पता नहीं कितने छात्र और छात्राओं की यहाँ पर एडमिशन लेने से लाइफ ख़राब हो चुकी है। तो एक बार इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, मैं पूरा जानकारी आपको universities के बारे में देने वाला हूं, कौन-कौन सी university है वो जो कि फर्जी घोषित कर दी हैं UGC ने, उच्च शिक्षा आयोग ने। तो बने रहिए अंत तक। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि हमारे यहां पर जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020, अगर हम उसकी बात करें तो वहां बोला जाता है कि हम भारत को, हम भारत के एजुकेशन सिस्टम को तीन बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में जो चल रहा है एजुकेशन सिस्टम उस लेवल पर ले जाने वाले हैं, और ये हमारी एजुकेशन पॉलिसी कहती है। और वहीं हमारी एजुकेशन पॉलिसीज़ में कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसी बातें लिखी गई हैं जिससे हमें पता चलता है कि 2030 तक हमारा जो सिस्टम है वो सुधर कर वेल डेवलप हो जाएगा। पर माय डियर एस्पिरेंट्स और भारत के लोगों, ध्यान से सुन लो, अगर हमें भारत को उस लेवल तक ले जाना है तो इसके लिए हमें बिल्कुल सचेत रहना होगा। यहाँ पर UGC ने बताया है कि यहाँ 24 university जो भारत में काम कर रही हैं जो कि फर्जी हैं, और उन universities की हम बात करें तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। यदि आप इस साल एडमिशन लेने वाले हैं, नए छात्र हैं और यहाँ पर अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप सबके लिए ये एक इम्पॉर्टेंट मैसेज होगा। तो बात करते हैं यहाँ पर, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैसेज क्या दिया है। आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा कि university ने कहां कैसे ये मैसेज दिया है। The University Grants Commission on Wednesday announce in the country terming them as fake with maximum of them operating from Uttar Pradesh followed by Delhi. भाई यहाँ पर कंडीशन ये कर दी है कि यहाँ मैसेज में बताया गया कि उच्च शिक्षा विभाग ने बोला है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा university चल रही हैं और उसके बाद Delhi में ऐसी university चल रही हैं जो कि फर्जी हैं, और यहाँ पर बहुत सारे छात्रों ने और छात्राओं ने एडमिशन ले लिया था जिनसे उनकी लाइफ ख़राब हो चुकी है। और आप भी अपनी लाइफ ख़राब मत करना, क्योंकि अगर ऐसी जगह आपने एडमिशन ले लिया तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। Student and public are informed that currently 24 self-styled Unorganised institutions are functioning in contravention of the UGC Act. UGC Act के तहत यहाँ पर ये बताया गया है which have been declared as fake universities and these are not empowered to confer any degree. UGC secretary Rajneesh Jain ji ने यहाँ पर बोला है कि ये जो university है 24 जो मैं आ, आगे आपको बताने वाला हूँ, उन सारी universities के पास कोई अथॉरिटी नहीं है, कोई राइट नहीं है किसी भी डिग्री को देने का। और यहाँ पर ध्यान रखें कि आपको यहाँ एडमिशन नहीं लेना, क्योंकि अभी नए छात्र और छात्राएं पास आउट हो जाएंगे कोविड के बाद, तो ध्यान रखना कि यहाँ पर आपको एडमिशन किसी भी हाल में नहीं लेना है। आगे बढ़ें तो वो कौन-कौन सी university है, तो ये लिस्ट दी गई है, देखिएगा। Commercial University Ltd यहाँ पर Daryaganj Delhi में है, United Nations University Delhi में है, Vocational University Delhi में है। ये Delhi की universities हैं, इनके नाम ध्यान से पढ़ लेना और स्क्रीनशॉट ले लेना यदि आप Delhi के छात्र और छात्राएं हैं तब। और आगे अगर हम बढ़ें, अगर आप यूजी पीजी के छात्र हैं तब भी इसको ध्यान से पढ़ लेना, क्योंकि पीजी में भी आप एडमिशन लेंगे तो इन university में आपको एडमिशन बिल्कुल भी नहीं लेना। आगे बढ़ते हैं तो ये कर्नाटका की university है जो कि fake university है। फिर ये केरला की है सेंट जॉनसन university, ठीक है, किसानतम केरला में है ये। इसके बाद चलते हैं महाराष्ट्र में, तो महाराष्ट्र में राजा अरविक university है, नागपुर महाराष्ट्र में, वेस्ट बंगाल में है। Indian Institute of Alternative Medicine, अब आप सोचिए मेडिकल लाइन में तक यहाँ पर ऐसी universities चल रही हैं, कोलकाता में है ये। Institute of Alternative Medicine research, research तक करवाने को तैयार हैं, जबकि उनके पास कोई राइट नहीं है। ध्यान से समझ लीजिए, अगर आपने यहाँ से डिग्री कर ली तो समझना कि आपकी लाइफ खराब होना है। आगे बढ़े तो उत्तर प्रदेश की देखिए यहाँ पर 13, 14, 15, 16, 17 इतनी सारी, देखिए यहाँ पर लिखा है कि वाराणसी संस्कृति विश्वविद्यालय जो कि वाराणसी में है, ठीक है, जगतपुर, नाम अच्छे से पढ़ लेना। इन नामों की अगर कोई भी university में आप एडमिशन ले रहे हैं तो समझना दिक्कत हो जाएगी। महिला ग्राम विद्यापीठ विश्वविद्यालय वुमेन्स university है ये। गांधी हिंदी विद्यापीठ प्रयाग इलाहाबाद में national university है, इलेक्ट्रो कॉम्प्लेक्स में नेताजी सुभाष चंद्र बोस university, university है, ओपन university है ये। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश विश्वविद्यालय कौशी कालन मथुरा। और आगे अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश विश्वविद्यालय महाराणा प्रताप शिक्षा निकेतन इंद्रप्रस्थ शिक्षा परिषद, ठीक है। अब बात करते हैं ओडिशा की, तो ओडिशा में नव भारत शिक्षा परिषद है। इसके अलावा बात करें नॉर्थ ओडिशा university है। पांडुचेरी की बात करें तो श्री बौद्धि अकेडमी है यहाँ पर, ठीक है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो Christ New Testament deemed university है, ये फर्जी है, याद रखना। ये 24 university मैंने आपको बताई हैं। तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट मैसेज था आप सभी के लिए, यदि आप न्यू स्टूडेंट्स हैं तो आप सबके लिए यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है ये। ध्यान रहिए कि जहाँ पर हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लेकर आए हैं 2020।
में वहीं पर आप ये सोचिए कि एक सिस्टम सुधारने के लिए एजुकेशन पॉलिसीज़ लेके आए, लेकिन फिर भी आप सोचिए कि ये 24 university भारत में काम कर रही हैं और ये Fake university हैं जो कि ugc ने बताई हैं। ठीक है, तो ध्यान से समझ लीजिए, आपको इनमें एडमिशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। जो भी university लें पहले आप एफिलिएशन नंबर देख लें, उसके बाद ही आप एडमिशन लें। अगर आपको ये मैसेज अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए इस मैसेज को ताकि सभी लोगों को पता चले कि कौन-कौन सी universities fake हैं, ताकि इन universities में कोई भी एडमिशन ना ले, ध्यान रखना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी अगर आपको परेशानी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोल सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।